Hello my dear student, welcome to my YouTube channel. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपका matric का एग्जामिनेशन 17 फरवरी से शुरू होगी और हम सभी आप इस यूट्यूब चैनल से मॉडल सेट का सॉल्यूशन करते रहेंगे और अभ्यास करते रहेंगे। आपको हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत और भी सब्जेक्ट का यहाँ से objective सारा मिलता रहेगा। आपकी ऐसे ही अभ्यास होती रहेगी। आप अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि अपकमिंग वीडियो जो भी आने वाली है आपको मिलते रहे। अगर आपका भाई कोई छोटा हो जो अगले साल एग्ज़ाम देने वाला हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम लोग अब बहुत ही जल्द से यानी बहुत जल्द अब हम लोग chapter by chapter solution, chapter by chapter पढ़ाएंगे और उसका सॉल्यूशन करेंगे। यानी कहीं जाने की चिंता नहीं करना है आपको। इस यूट्यूब चैनल से हिंदी, इंग्लिश, चाहे आप भी आगे आ जाने वाले हो इलेवेंथ ट्वेल्थ में, तो भी आपको यहाँ से उसके वीडियो मिलते रहेंगे, प्राप्त होते रहेंगे। तो हम लोग बिहार बोर्ड का मॉडल सेट जो ऑफिशियल जारी हुआ है, जिसमें 100 का क्वेश्चन दिया जाएगा और 50 का उत्तर देना है, तो उसका हम लोग सॉल्यूशन कर रहे हैं। इसका सॉल्यूशन करने के बाद जो भी बाजार में मॉडल सेट बहुत सारे पेपर हैं उनका भी हम लोग सॉल्यूशन लेकर आएंगे। और डेली <clears throat> आपको इस प्लेलिस्ट में दस क्लास का जो प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट में आपको रोज़ वीडियो मिल जाएगा। तो आप लोग ज़रूर प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देखते रहिए, चेक करते रहिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, विधा विद्याधिगमाय में किन वर्णों की संधि हुई है? तो इसमें किन वर्णों की संधि हुई है? तो इसका राइट आंसर है ए, ऑप्शन ए, आ और अ की संधि हुई है। ऑप्शन दूसरा क्वेश्चन है, किसमें वर्णों के मेल से विकार होता है? ठीक है, यानी किसमें वर्णों के मेल से विकार होता है? ऑप्शन है समास में, संधि में, संयोग में, स्वर्ण में। तो यानी किसमें होते हैं? तो राइट आंसर बी, संधि में। ऑप्शन सी है, संस्कृत लेखिका का विग्रह क्या होगा? तो संस्कृत लेखिका का विग्रह होगा संस्कृतस्य लेखिका, ऑप्शन सी। चौथा क्वेश्चन है, वैदिकम च तत युगम का समस्त पद क्या होगा? तो चौथा का राइट आंसर वैदिक युगम। पांचवा, संस्कृत में कितने कारक होते हैं? तो संस्कृत में छह कारक होते हैं। इसका राइट आंसर छह होगा।
छठा क्वेश्चन है, सप्तमी विभक्ति के अर्थ में किस कारक का प्रयोग होता है? सप्तमी विभक्ति के अर्थ में किस कारक का प्रयोग होता है? तो अधिकरण कारक का प्रयोग होता है। सातवां क्वेश्चन है, दुर्योधन में उपसर्ग क्या है? तो दुर्योधन में उपसर्ग, उपसर्ग जानते होंगे आप सभी कि शब्द वैसे शब्दांश जो किसी भी शब्द के पहले जुड़कर उसके पहले वाले अर्थ को बदल दे वो उपसर्ग कहलाता है। तो वो दुर्योधन में उपसर्ग दुर्योधन यानी दूर, यानी इसमें दूर उपसर्ग है। बालय पद का मूल रूप क्या होगा? मूल रूप क्या है बालय का? तो मूल रूप क्या होगा? तो इसका राइट आंसर बाल। <clears throat> नौ प्रश्न है, धात्री शब्द के प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप कौन सा है? यानी एक वचन का रूप प्रथमा विभक्ति के एक वचन का रूप क्या होगा? तो नौ का राइट आंसर ए दाता। चर किस लकार का रूप है? चर किस लकार का रूप है? तो इसका राइट आंसर है लोट लकार का रूप है। दक्षयति किस धातु का रूप है? दक्षयति किस धातु का रूप है? तो ग्यारह का राइट आंसर होगा दृश्य धातु का रूप है। बारह, कंप मानम पद में कौन सा प्रत्यय है? तो बारह का जो प्रत्यय होगा वो होगा सानच प्रत्यय है। तेरह, भू योग कत्वा कौन सा अव्यय बनेगा? भू योग यानी प्लस कत्वा कौन सा अव्यय बनेगा? तो इसका राइट आंसर भूतवा। चौदह क्वेश्चन है, धार्मिकम में कौन सा तद्धित प्रत्यय है? तो धार्मिकम में कौन सा तद्धित प्रत्यय है? तो चौदह का राइट आंसर ठक, इसका ए होगा। अज का स्त्रीलिंग रूप क्या है? अज, अज का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो इसका स्त्रीलिंग रूप अजा। सोलह, यदा नदा शयन मदा समुद्रे मंत्र किस उपनिषद से संकलित है? यानी ये किस उपनिषद से फर्स्ट चैप्टर में है, ये है किस उपनिषद से संकलित है? तो <clears throat> किस उपनिषद से संकलित है? इसका राइट आंसर है मुंडको उपनिषद। सत्रह, अनिंत्रम पद का पर्याय निम्न में कौन सा होगा? तो सत्रह का राइट आंसर है अनर्थम।
अठारह, वेदाहमेता महांतम इस पदांश में कौन सा पद होगा? तमा, पुरुषम, मित्रुअम या वर्णम? इसका राइट आंसर क्या होगा? अठारह का राइट आंसर पुरुषम होगा। सरस्वती कुल गृहम किसे कहा गया है? सरस्वती कुल गृहम किसे कहा गया है? तो उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए है मुजफ्फरपुर, हस्तिनापुर, पाटलिपुत्र, काशी। तो इसका राइट आंसर पाटलिपुत्र। बीस, मध्यकाल में पाटलिपुत्र किस नाम से प्रसिद्ध हुआ? पटना, पुष्पुर, कुसुमपुर, अजीमाबाद। तो इसका राइट आंसर है बीस का पटना। पतन शब्द से बना पाटलिपुत्र का अन्य नाम क्या होगा? तो इसका राइट आंसर पटना। सब एक पार्ट से लिया गया है पाटलिपुत्र वैभवम से। अब ये बाईस क्वेश्चन भी पाटलिपुत्र वैभवम से ही लिया गया है। पाटलिपुत्र का वैभव किसके शासनकाल में अत्यंत समृद्ध था? तो इसका राइट आंसर है प्रियदर्शी अशोक। तेईस, अलस्य कथा पाठ में किस दोष का निरूपण किया गया है? तो अलस्य कथा पाठ में किस दोष का निरूपण किया गया है? तो आलस्य। संजातिना दृष्टवा के ना धावंती जंतवा, इस पदांश के रिक्त स्थान में कौन सा पद होगा? यानी चौबीस, चौबीस का राइट आंसर जो होगा वो बी, सुखम। पच्चीस, जलती हुई अलस्यशाला में चारों आलसी क्या कर रहे थे? तो जलती हुई अलस्यशाला में चारों आलसी क्या कर रहे थे? तो परस्पर वार्तालाप कर रहे थे। तुष्टि कथा नातिस्थित किसका कथन था? यानी चारों आलसी में से ये कथन किसका था? तो ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर है चौथे आलसी का। दर्शन शास्त्र में किसकी रुचि थी? दर्शन शास्त्र यानी संस्कृत लेखिकाशु में ये क्वेश्चन लिया गया। क्वेश्चन कह रहा है दर्शन शास्त्र में किसकी रुचि थी? गार्गी, मैत्रेयी, सुलभा, प्रियंका। यानी किसकी रुचि थी? तो सत्ताईस का राइट आंसर मैत्रेयी। अथर्ववेद में कितने मंत्र दृष्टा सृष्टिकाओं का उल्लेख है? पाँच, सात, चार, चालीस। तो अट्ठाईस का राइट आंसर है पाँच।
निम्नलिखित में गंगा देवी की रचना कौन सी है? गंगा देवी की रचना कौन सी है? तो शंकर चरित्रम, बी मधुरा विजयम, सी वंद्रकामरी परिणय, कथा मुक्तावली। तो इसका राइट आंसर है मधुरा विजयम। तीस, कंपन राय की रानी का नाम क्या था? तो कंपन राय की रानी का नाम क्या था? Option A Tirumalamba, Sheela Bhattarika, C Ganga Devi, D Pandita Kshama Rao. तो इसका राइट आंसर है गंगा देवी। सूर्या पद में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? टाप, चाप, डाप या उड़? कौन सा स्त्री प्रत्यय है? तो इकतीस का राइट आंसर है चाप। किम योग तहसील में कौन सा अव्यय बनेगा? तो बत्तीस का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए कुत्र, कुतः, कथम, कदा। तो इसका राइट आंसर है कुतः। कर्ण्यम पद में कौन सा प्रत्यय है? कर्ण्यम पद में कौन सा प्रत्यय है? तो तैतीस का राइट आंसर है तव्यत। चौंतीस, धावा धातु के विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप कौन सा होगा? तो थर्टी फोर का राइट आंसर है आपका डी धावित। भूपति शब्द का रूप किसके समान चलेगा? यानी किसके समान भूपति का भी शब्द रूप चलेगा? पति, सुधि, गुणिन, मुनि मुनि। तो इसका राइट आंसर पति। किस पद में अधि उपसर्ग नहीं है? अध्ययनम, अध्यक्षा, अधिगमम, अर्धम, अधर्म। तो किसमें है? तो इसका राइट आंसर है अधर्म। सैतीस, धिक अव्यय के योग में कौन सी विभक्ति होगी? तो धिक अव्यय के योग में कौन सी विभक्ति होगी? तो इसका राइट आंसर है डी, पंचमी विभक्ति होगी। ओके my dear student, आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप ज़रूर लाइक करिए, शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि आपके और भी जो भी स्टूडेंट हैं उनके पास शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका सब्सक्राइब करना और शेयर करना ही हमारा मेहनत <coughs> का जो भी है वो हमें पता चलेगा कि आप ज़रूर ये वीडियो जो है आपके लिए यूज़फुल है और मैं ऐसे ही वीडियो लगातार बनाता रहूँ। अड़तीस, कविषु कालिदास श्रेष्ठम वाक्य के कविषु पद में किस सूत्र से सप्तमी विभक्ति हुई है? यानी थर्टी एट का राइट आंसर क्या होगा? षष्ठी चनादरे, सत्यम धिकरणे, यथाचत निर्धारणम, आधारो अधिकरणम। यानी अड़तीस का राइट आंसर क्या होगा? तो सी यथाचत निर्धारणम। उनचालीस, किसमें अव्ययीभाव समास नहीं है?
सशरीरम, लंबोदरम, निवादनम, प्रतिदिनम, यानी किसमें अव्ययी भाव नहीं है? तो उनचालीस का राइट आंसर लंबोदरम। लंबोदरम जो है बहुव्रीहि समास है, जिसका अर्थ होता है गणेश जी से बोध होता है। किसमें विग्रह होता है? समास में, संधि में, संयोग में, संयुक्ताक्षर में। तो इसका राइट आंसर है समास में। इकतालीस, पाठे अस्मिन किस संधि का उदाहरण है? पाठे अस्मिन किस संधि का उदाहरण है? तो 41 का राइट आंसर व्यंजन संधि, क्योंकि हम यहाँ देख रहे हैं उसके बाद हमारा एक व्यंजन से मेल हो रहा। उसके बाद गति प्लस इति की संधि क्या होगी? गति प्लस इति की संधि क्या होगी? तो 42 की राइट आंसर आपका ए। 43 निम्न में चेती का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो 43 का राइट आंसर च प्लस इति। 44 किस संधि में विसा विसर्ग में विकार परिवर्तन होता है? ऑप्शन ए स्वर, व्यंजन, विसर्ग, पर्याभाव, यानी 44 का राइट आंसर क्या होगा? तो विसर्ग होगा। 45 किस समास में उभय पद प्रधान होते हैं? अव्ययीभाव, क्रमधारय, द्वंद्व, द्विगु। तो 45 का राइट आंसर जो होगा द्वंद्व। 46 करण कारक विधायक सूत्र निम्न में कौन सा होगा? करण कारक में विधायक सूत्र निम्न से कौन सा होगा? तो ऑप्शन ए साधकम करणम। 47 भारत महिमा पाठ कहाँ से लिया गया है? कहाँ से उद्धृत है? रामायण, पुराण, महाभारत, भगवत गीता। तो 47 का राइट आंसर जो है वो पुराण से। 48 अपागा का अर्थ क्या होता है? सरोवर, नदी, समुद्र, झरना। तो इसका राइट आंसर क्या होता है? तो राइट आंसर इसका बी, नदी। 49 धर्म जाति प्रभेद यह बहत वसंती रिक्त स्थान को उचित पद से भरे। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए अनेकता भवम, बहुलता भवम, एकता एकत्व भावम, वैर भावम। तो इसका 49 का राइट आंसर एकत्व भावम। 50 के शांत संस्कार किस संस्कार के अंतर्गत आते हैं? तो 50 का ऑप्शन है जन्म पूर्व, शैशव, शैक्षणिक, विवाह। तो इसका राइट आंसर सी होगा।
तो ओके माय डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में इतना ही, ताकि वीडियो लंबा ना हो और आपको उबाऊ ना हो, ताकि आप वीडियो लंबा हो जाएगा आप स्किप कर देंगे और आप देखेंगे नहीं, तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है और ये लंबा ना हो, इसीलिए हम एक से लेकर पचास तक क्वेश्चन करेंगे। बाकी आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा। और बाकी हम लोग हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत का ये जो है वीडियो ऑफिशियल मॉडल पेपर का हल कर लिए हैं और साथ ही साथ आपको अन्य मॉडल पेपर जो भी मार्केट में उपलब्ध किताब है उसका भी मिलेगा। ठीक है my dear friends, okay my dear friends, thanks.